कि नवश्कार दोस्तों मैं वैब अंश्राज आपको स्वाबत करता हूं तक्स्राइट टुटूरिल के ऑनलाइन चैनल पर दोस्तों हम लोग क्लास के चैप्टर नंबर टू पर बात कर रहे थे ठीक है जिसका नाम है इस्थिर वैदुष भी बहूं धारिता ओके अब दिखि सेजल जिनने लोग अचालक प्याट पदार्थ पी कहते हैं अचालक पदार्थ या प्रावधत पदार्थ कहें दोनों एक ही चीज है ठीक है परावधुथ पदार्थ में क्या था ऐसा होता है कि कुछ-कुछ मतलब कुछ पदार्थ इस प्रकार के होते हैं कि उनके परमाड़ों में अगर हम बात करें उनके परमाड़ों में जाए उनके परमाड़ों की बात करें तो उनके परमाड़ों कैसे होते हैं बिल्कुल ही अदुरूवी होते हैं अदुरूवी का मत क्या करता है जब दोनों क्या करते हैं तो pouditive charge और eine और बनने के कोई chance नहीं है क्योंकि डाइपोल होने करें क्लिए क्लिए क्या होना चाहिए पौश्टीव और निगेतिव चार्ड़ के बीच में separation होना चाहिए थिक कodharization of dielectric matrix means değil डीकिए द्रूमण की starred कीốc समझना होगा कि द्रूवण होता क्या है बाद में समझेंगे कि यह कैसे होता है ठीक है दिखिए यहां पर में पता है कि हम दो पदार्थ होते हैं मतलब परावदत पदार्थ दो प्रकार के होते हैं एक होता है द्रूवी यह होता अध्रूवी फस्स नंबर पर हम लोग बात क हैं लेकिन जब उस प्रआवेधुद पतार्थ को आप किसी वाहे वैद्दु शेत्र में जा के रख देते हैं ठीक है टो क्या होता है उसमें कुछ आवेशत्पन हो जाता है उसकी एक सता धनावेशित हो जाएगी उसकी एक सता डाइपोल मोमेंट यानि कि वैद्धुत द्रुप आगों फिर से जिरो हो जाएगा अगर आपका जो आपने पदार्थ रखा है वो द्रुवी है तो वो अपनी प्राणबी कंडिशन में यानि इनिशल कंडिशन में लौट आएगा ठीक कोई भी चेंज जिसमें कोई भी चें मतलब कि दोनों चार्ज दोनों प्रकार के आवेश और रनात्मा का आवेश दोनों प्रकार के आवेश एक ही बिंदू पर केंद्रित हैं और जब दोनों आवेश एक ही बिंदू पर केंद्रित होंगे मालिजे यहीं पर प्लस क्यूं लिखा है और यहीं पर माइनस क्यूं भी रखा है जब दोनों आवेश एक ही जगा पर रखे हैं तो दृद्रूफ बनेगा कैसे दृद्रूफ बनने के लिए क्या होना चाहिए दोनों आवेशों को दू दू तो होना चाहिए एक प्लस क्यूं यहाँ पर है तो एक माइनस क्यूं यहाँ पर होना चाहिए न तभी प्लस Q आवेश माइनस Q के उपर चला गया प्लस Q आवेश माइनस Q के उपर चला गया तो 2L 0 हो जाएगा जैसे ही आप यहाँ पे 2L 0 रखेंगे पूरा P क्या हो जाएगा इसका मतलब अधुरूवी पदार्थों में धरात्मक आवेश और इरात्मक आवेश दोनों का केंद्र एक ही बिंदू पर होता है जिस कारण कुल वैद्दू द्रदूव आगून शूर्ने हो जाता है और वैद्दू द्रदूव आगून शूर्ने हो जाता है इसलिए हम यह कह सकते हैं कि इनके पास कोई भी इस्थाई द्रदूव आगून नहीं होता है, इस्थाई दृद्रू वागोन नहीं होता है, मतलब ऐसे समान नवस्था में इनके पास कोई भी दृद्रू वागोन नहीं होगा, लेकिन हाँ दोस्तों जब हम इसे किसी वाय वैदू शेत्र में रखेंगे, मतलब उसका धृण करने का प्रयास करेंगे तो थोड़ी देर के लिए इस ही इसमें द्रुद्रुव आगोन उत्पन हो जाएगा आईए देखते हैं कैसे ठीक है इसको मैं रख करता हूं कंडिशन है दोस्तों यह वह कंडिशन है जब इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है मतलब कोई भी इलेक्ट्रि इलेक्ट्रिक फील्ड यानि एक वाहे वैदू शेत्र हमने लगा दिया है ठीक है चलिए अब देखेगा आपको पता है कि जब हम इस अध्रुवी बरावेदुत पदार्त को किसी वाहे वैदू शेत्र में किसी धनावेश को रखते हैं तो धनावेश पर बल किदर लगता ह में गया है चेतर की में ने बनाया है वह शेत्र की लगता है वह बल लगता सिफ्टर की विपक्रित की लगता है नोगता है तो जितने दनावेश वह तो इह चले है जितने रिड़ावेश है वो छेत्र के विपरीद शिफ्ट हो जाएंगे थोड़ा सा ठीक है तो यह निगेटिव जब धरात्मा कावेश अलग है रिड़ात्मा कावेश अलग है मतलब दोनों आवेशों के बीच में कुछ दूरी है अब देखिए यहां पे दूरी भी चार्ज है दोनों के बीच में एक निश्चित दूरी होगी और वो निश्चित दूरी कुछ भी हो इससे मतलब नहीं एक फाइनाइट डिस्टेंस होनी चाहिए वो है यानि कि 2L का मान यहां पे भाईया जीरो नहीं है जैसे यहां पर हो रहा था यहां पर 2L 0 होनी के कारण ही P0 हो गया था लेकिन यहां पर दोस्तों यह 2L जो है वो प्लस और माइनस चार्जस के बीच की डिस्टेंस है दूरी है जो की 0 नहीं है इसलिए P0 नहीं होगा इसलिए मैं यहां पर लिखूंगा P does not equal to 0 ठीक है ओके और यहां पर ध्यान दीजेगा यहां पर वाहे अब इसको समझेगा यहां पर देखिए दोस्तों को करना क्या है इतनी बस समझ में आ गए यहां पर थोड़ी देर के लिए से ही वहां क्या होगा तब तक के लिए तो यह ऐसे बना रहेगा ठीक है दोस्तों ओके अगर सपोस करिए दोस्तों अगर हम इस पर वैदू छेत्र का मान और बढ़ा दें तो क्या हो सकता है ठीक देखिए अगर हम वैदू छेत्र E command बढ़ाएंगे, अगर E command बढ़ाएंगे तो, इसके plus charge और minus charge पे लगने वाला force, F is equal to कितना होता था, Q into E ठीक है, वो बढ़ जाएगा, यानि F बढ़ जाएगा, अगर हम ये बढ़ाएंगे तो F बढ़ जाएगा, और F बढ़ेगा तो क्या होगा ये दोनों और दूर जाएंगे जब ये दोनों और दूर चले जाएंगे तो क्या होगा, ये दोनों और दूर चले जाएंगे तो P बराबर कितना होता है Q into 2L, और जब ये दोनों charges दूर चले जाएंगे तो 2L command बढ़ जाएगा, तो P बढ़ जाएगा यानि कि अब दृद्रूव आगूर और ज्यादा हो गया ठीक है जितनी ज्यादा electric field लगाएंगे उतनी ज्यादा आवेश दूरी मतब आवेशों के बीच के दूरी उतनी ज्यादा बढ़ती जाएगे दूनों और ज्यादा separate हो जाएंगे और 2L का मान बढ़ेगा तो P बढ़ combine नहीं हो सकते मतलब कहने का यह है कि अगर आप electric field यानि वैदू छेत्र को निरंतर बढ़ाते जाएंगे असीमित और अनियमित रूप से बढ़ाते जाएंगे तो last में क्या होगा at last परमाडू में से परावैदूत पदार्थ के परमाडू में से electron जो है वो निकल जाएगा electron निकल जाएगा मतलब परमाडू आपका आइनित हो जाएगा और जब परमाडू आइनित हो गया है electron निकल गया है तो इसी प्रक्रिया को बोलते हैं कि परावैदूत पदार्थ का भंजन हो गया है तो वो dielectric material waste हो जाता है बेकार हो जाता है क्योंकि dielectric material का जो काम है संधार आगे आप समझेगे वो काम नहीं हो पाएगा अगर यहाँ पे भंजन हो गया तो हमें ध्यान रखना है दोस्तों की एक लिमिट से जादा ना हो वो मैक्सिमम लिमिट से जादा अगर इलक्टिक फिल्ड होगी तो दिक्कत करेगा भाई ठीक है तो आप इस चीज को ध्यान में रखियेगा ठीक ओके चलिए इतनी बार इस मंझा गई अब देखिए यहाँ पे दोस्तों क्या हो रहा है यहाँ पे वयोडुठ खेट्र अगर ना आता थोड़ा दिमाग लगा है थोड़ा सोचिए अगर यहां पर वैद्दू छेत्र ना आता तो क्या होता तो जाहिर सी बात है कि वैद्दूत दृद्रूब आगोण उत्पन ना होता क्योंकि ना वैद्दू छेत्र होता ना ये प्लस चार्ज अलग माइनस चार्ज अल गया है या उसका ध्रुवन हो गया है हम नहीं कह सकते थे ना बस खतन तो बस यहां भी वह चीज़ाई यानि कि इसमें जो वैद्दुद्रुव आगून उत्पन हुआ है उसका कारण कौन है वाह वैद्दु शेत्र गुड़ और यह वाह वैद्दु शेत्र ने किया क्या है कि इसलिए इस प्रकार के को बोलते हैं प्रह रण द्वारा पर जूजरोंग उन्दाय को Inght होगा यानि कि induced polarization होगा अब इसको मैं रफ करता हूँ द्रुवी पराविदत-पदार्थ चलिए अब लोग इसको समझेंगे कि द्रुवी पराविदत-पदार्थ है क्या ठीक है ओके द्रुवी का मतलब होता है कि उसके पास पहले से जैसे की अद्रुवी में क्या था पॉज अब दोस्तों इसको देखिया इसमें क्या है यह द्रुवी परावर्त का एक सेंपल है इसमें और फोग होगा इलक्टानों का घरत गहत उगा उसको और लोग बोलेंगे वहाँ पे दर्णतमा आवेश है और जहां पर नामिक होगा उसको लोग डूलेंगे धरात्मा काविश है धरात्मा काविश अलग होगा दोनों के केंद्र अलग अलग होंगे मत्तब दोनों के बीच में एक निश्चित दूरी होगी और जब दोनों के बीच में एक निश्चित दूरी है तो अगर हम बात करें दोस्तों किसी एक परमाडू की यह जो अंडाकार दिख रहे हैं आपको ये परमाडू है ठीक है ये दुरुवी परमाडू है इसलिए गोल ना होकर क्या है अंडाकार है तो अंडाकार परमाडू की बात करते हैं ये जो है इसमें P0 नहीं होगा इसका P0 नहीं होगा यानि कि अगर हम हर एक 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 परमाडू की बात करें दुर परमाडू का दृद्रू वागून 0 नहीं होता है जी हाँ उसका दृद्रू वागून 0 नहीं होता है लेकिन अगर हम बात करेंगे पूरे पदार्थ की पूरे पदार्थ में ध्यात अखिक है दोस्तों इसके जैसे बहुत धेर सारे परमाडू होंगे असंख के अंगिनत परम सदिश राशियों की गढ़ना कर सदिश राशियों में दिशाय भी तो होती है आप इसका कुल दृद्रू वागून निकालेंगे ठीक है मैं यहां पर चलिए टी लिग दे रहा हूं टी मतलब टोटल पी ऑफ टी जिरो है क्यों मतलब जब आप पूरे पदार्थ के लिए दृ क्या हो जाएगा वैसे ही इसका दृद्रू वागूर जीरो आएगा क्यों क्योंकि आपको पता है दोस्तों दृद्रू वागूर की दिशा नात्म कावेश से नात्म कावेश की और होती है यहां देखिए इसकी दिशा इधर की और हो गई इसकी दिशा ऐसी हो गई इसकी द समस्त रखते हैं दोस्तों अगर एक कमरे में रहने वाले 10 स्टूडेंट्स में से ठीक है कुछ स्टूडेंट्स सफाई कर रहे हैं और कुछ स्टूडेंट्स गंदगी कर रहे हैं पांच स्टूडेंट्स सफाई करें पांच गंदगी करें तो रिजल्ट क्या आएगा कमरा व लगाएंगे तब क्या होगा दीकिए दोस्तों मैंने यहां पे वाय वैदूशेत्र लगा दिया अग जैसे हम वाय वैदूशेत्र लगाएंगे आपको पता है ना जब किसी वैदूशेत्र में जब किसी वैदूशेत्र में कोई दिर्दूव आगूण ऐसे रखा हुआ था यह प्लस क्यूँ था ठीक है यह प्लस क्यूँ था यह माइनस क्यूँ था जब किसी वैदूशेत्र में कोई दिर्दूव रखा था तो उस दिर्दूव पर एक बलागूण कारी करता था प्रत्य कि यहाँ भी दोस्तों कुछ वैसा ही होने वाला है इस वाह वैदुशेत्र में दिखिए पहले तो ये छोटे-छोटे जो दृ-धृ-धृव है इनको इमनों बोलते है परमाणवी दृ-धृ-धृ-धृव क्यों क्योंकि यह चोटे चोटे पर्माडू है और दृदूरूफ की तरह काम कर रहे हैं इसलिए इनको क्या बोलते हैं यह जो इंडिवीजुल एक अंडाकार मैंने बना रखा है आकरती यह क्या है यह पर्माड भी दृदूरू है यानि कि हर एक पर्माडू का अपना दृदूरूफ आगूण है और वो जीरो नहीं है देखिए क्योंकि यहाँ पर देखिए निगेटिव टू पॉस्टिव जीरो नहीं है ठीक है इसका मतलब और एक और चीज़ दोस्तों यहाँ पी आगूण तो यहाँ भी जीरो नहीं था ना लेक जब सब लोग मिल के काम करते हैं न दोस्तों तो जँरूर वहाँ पर कोई एफेक्ट दिखाई देता है बिलकिल वही बात हो रही है यहाँ पे सारे दृदृरू एक ही दिशा में संडश्ट हो गएह सब का दृदृदृ आगूण एक जिशा में तो यहाँ दोस्तों पी ड तो कभी भी दृद्धु ना मिलता हमेशा जीरो याता जीरो के लावा कभी कुछ ना मिलता है ठीक बस यहां पर वही काम होने वाला है यहां पर में कारण क्या है वैदु छेत्र वैदु छेत्र वैदु छेत्र नहीं किया क्या है जैसे पहले वाले case में हो रहा था, positive center को अलग कर रहा था, negative center को अलग कर रहा था, दोनों के बीच में distance आ गए ते एक dipole बन गया था, यहां ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है, यहां केवल इतना काम हो रहा है, वैदुद छेत्रे ने केवल इतना काम किया है, कि दृदुदूफ क अब यहां पे कुछ आइसाई सिम्बल यहां पे यह जो मैंने डाइग्राम बनाय हुआ यहां एक जर्णल है किसी भी दुरूवी या अदुरूवी परावेदुत पदार्थ दोनों के लिए ठीक है अब देखे जब आपने किसी दुरूवी या किसी अदुरूवी परावेदुत पदार्थ को आपने वैदुषेत्र में रखा है तो इतना तो हो जाएगा कि वैदुषेत्र की दिशा मे सारे positive charge shift हो जाएंगे और वैद दुछेद्वके opposite direction में सारे negative charge shift हो जाएंगे ओके अब देखिए जी साइड पर जी साइड पर आपके negative charge है यानि कि जो opposite वाला साइड है वो negatively charge हो जाता है यानि कि सब कैसे जाँगे सब negatively charge हो जाएंगे यहाँ पे क्या होगा यह वाला end सारा positive charge हो जाएगा यह सब positively charge हो जाएगा ठीक ठीक है ओके इतनी चीज़ जा गई अब देखिए यहाँ पे प्रष्टों पर इस side के प्रष्ट पर negative charge डवलप हो गए है और उस side के प्रष्ट पर positive charge डवलप हो गए है तो दोस्तों प्रष्ट पर जो charges develop होते हैं इनको हम लोग बोलते क्या है इनको हम लोग बोलते हैं मुक्त आवेश यानि free charges और यह जो दोस्तों अंदर आवेश है जो परावेदुत पदार्थ के अंदर है जो आपको बाहर से दिखेंगे भी नहीं ठीक है इनको हम लोग क्या बोलते हैं परिबद आ हुआ यानि कि किसी चीज के अंदर पैक और देखिए यह जो charges है यह परावेदुत पदार्थ के भीतर होंगे आपको बाहर से दिखेंगे नहीं क्योंकि आपको बाहर से तो केवर उसकी प्रष्ट दिख रही होगी और प्रष्ट पर रखें आवेश दिख रहे होंगे बस यानि आपको मुक्ताविश तो दिखाई दे सकता है लेकिन यह आपको दिखाई नहीं देगा इसको हम लोग बोलते हैं बाउंड चार्जस ठीक है इतना डीप में आप से पूछेगा नहीं लेकिन फिर भी समझ दीजे ठीक है क्योंकि थोड़ा NCRT में इसको लेकर थोड़ का मतलब समझेंगे हम लोग क्योंकि अगर शब्दों का मतलब ही नहीं समझेंगे तो फिर वह चीज़ता समझ में आने से रही वह तो बहुत दूर की बात हो जाएगी पहले समझते हैं धारिता क्या है ठीक है वैद्धुर शब्द का मतलब हम लोग बखू भी जाल गए एक उस बके टमें आप पांच लिटर पानी भढ़ सकते हैं मतलब मैकसिमन पांच लिटर बर सकते हैं अगर आप पांच लिटर कि पानज पांच लिटर के बांग की उस के रख सकती है और जब आप चाहें उसका यूज कर सकते हैं वैसे ही कोई भी चालक पदार आवेशों को एकठा करके रख सकता है जी हाँ कोई भी कोई भी चालक पदार आवेशों को एकठा करके रख सकता है ठीक है सपोस करिए अगर ये रोड लोहे की है अगर हम इस पर आवेश दे दे और इसको आवेश देने के बाद इसको कहीं आईसोलेट करके रख दे आईसोलेट का मतलब होता है इसे ऐसे जगा पे रखें कि इसके चारो और परावैद्दुत पदार्थ हो इसके चारो और अचालक पदार्थ हो ताकि आवेश लीग ना हो आवेश जो होते हैं वो लीग भी कर जाते हैं आवेश लीग ना हो आपने इस लोहे की चान को मान लीज आवेश दे दिया और इसको आईसोलेट कर दिया मतलब इसको परावैद्द पदार्थों के बीच में रख दिया चालक पदार्थों के बीच में रख दिया तो क्या होगा इससे चार्ज लीग नहीं होगा मीडियम में ठीक है जितना चार्ज था वो बना रहेगा और आप 10 दिन 12 दिन 15 दिन बाद आएंगे इसको देखेंगे तो आपको उतना ही चार्ज मिलेगा इसने किया क्या दोस्तों इसने 10-12 दिन तक आवेश को एकठा करके रखा आपने पास जैसे बकेट में पानी रखा था वैसे इसमें आवेश रखा हुआ है यानि कि अगर बकेट पानी धारण करती है बकेट में पानी इकठा हो सकता है तो उसके पास धारिता है तो दोस्तों चालक ये लोहे की रोड चालक पदार्थ ने भी तो आवेशों को इकठा किया है इसकी भी तो धारिता होगी बिल्कु सही तो बस क्या हुआ किसी भी चालक पदार्थ के द्वारा आवेशों को एकत्र करने की संग्रहित करने की एकठा करने की जो छमता होती है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं वैदुत धारिता ठीक है दोस्तों ओके और दोस्तों हमने एक चीज देखी है कि अगर मार लीजे हम किसी चालक पदार्थ को क्यों आवेश देते हैं तो उसमें विभावत पन हो जाता है क्योंकि सपोस करिए शुरुवात में इस रॉड को हमने कोई आवेश नहीं दिया है लेकिन जैसे जैसे रॉड पर आवेश कोई मात्रा को बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे उस पर विभाव बढ़ता जाएगा जैसे जैसे आवेश ही मात्रा को बढ़ाएंगे वैसे वैसे विभाव बढ़ेगा और जैसे जैसे विभाव बढ़ेगा तो आपको पता है ना यहां पर अगला स्टेप क्या होगा बराबर का साइन आ जाएगा और एक नियतांक आ जाएगा ठीक है किसी भी चालक वदार्थ के द्वारा आवेशों को एकत्र करने की जो छमता होती है इतनी बाद सव्ण जा गई अब यहां पर हमको वैसा ही कुछ काम करना है ठीक है अब एक डेफिनेशन तो वह बन गई वह भी डेफिनेशन गलत नहीं दोस्तों लेकिन अब एक डेफिनेशन यहां से निकालेंगे इस समीकरन को नाम दे दिया यहां से आईए सी बराबर कितना आजाएगा सी बराबर आजाएगा क्यूं अपॉन भी और दोस्तों क्यूं है क्या किसी भी चालक पदार्थ को दिया गया आवेश और वी क्या है उस चालक पदार्थ पर उत्पन कि अनुपात को क्या बोलते हैं उस चालक पदार्थ की धारिता बोलते हैं मतलब वैद्द धारिता बोलते हैं ठीक एक बड़ फिर समझ लीजेगा याद करना कटिक मतलब याद नहीं करना पड़ेगा रटना नहीं पड़ेगा बहुत एजी है बस यह फॉर्मुला देखिए किसी भी पदार्थ की वैद्द धारिता उस पदार्थ को दिये गए आवेश और उस परुत्पन विभाव के अनुपात के बराबर होती है ठीक है आईए देखते हैं इसका मात्रक की बात करता हूं पहले देखिए मात्रक क्या है इसका मात्रक हम निकाल सकते हैं इसका मात्र क्या होता है कुलाम और वी का मात्रक क्या होता है वोल्ट और इसी को हम क्या बोलते हैं कुलाम पर वोल्ट कोई हम लोग क्या बोलते हैं एक फैरेड बराबर होता है किसके एक कुलाम पर वोल्ट के अब दोस्तों लेकिन यह जो फैरेड है ना यह फैरेड बहुत बड़ा मात् है हमको इतने बड़े मात्रव की जरुथ नहीं है हमको चोटे मात्रव चाहिए जैसे कि हम इसको लीफ spent है एक मीaking मतलब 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 के मासे एक माइक्रोफरा अ करते हैं यह सका एक माइक्रोफेरग्ट सब्सक्राइब उकरेब होगते हैं टुम है मल माऩngकोथ श्रेख थैसल áreasnea भी पावर माइनस नाइन फैरेड इतनी बात करेंगे एक विमा की बात करेंगे और उससे पहले सदिश यादिश यह जान लिया जाए कैसी राशी होगी दोस्तों यह आपको बता है के जो है, ये राशी का इसी ओगी है, अब बात करते हैं हम लोग विमा की, पहले सी की विमा निकालनी है, तो आवेश की विमा को ऊपर रखेंगे, विभव की विमा को नीचे रखेंगे, दोनों को डिवाइट करेंगे, आवेश की कितनी होती है AT और विभाव की विमा विभाव की विमा गर नहीं बता है तो निकाल लीजिए V बरावर कितना होता है W upon Q ठीक है चलिए अब W की विमा होती है MLT-2 स्वरी ML2T-2 upon में इसकी विमा होती है AT तो यह solve की कितना आ जाएगा यह आ जाएगा ML2T-3A-1 ठीक है इसकी यह आ गई V की विमा ML2T-3A-1 यहाँ पर रख दीजिए आप कितना हो जाएगा यह हो जाएगा ML2T-3A-1 इतनी बात समझ जाएगा इसको solve कर लीजिए ठीक है तो विमा कितनी आ जाएगी यह आ जाएगी M की power minus 1 चलिए यह आपकी विमा हो गई तो मात्रग निकल आया अदिश राशी पता चल गई कि भाई अदिश राशी होती विमा निकल आई ठीक है ओके इसमें तो इस वाले टॉपिक में इतना ही था कि धाली तक यह होती है ठीक है अब हम लोग बढ़ते है next topic पे capacitance of a charged spherical conductor ठीक है अब देखिए इसमें एक गोला कार ठीक है और यह चालक गोला है कि क्या लिखा है चालक मतलब यह conductor है दोस्तों conductor है इसका मतलब आप समझ आईए कि जैसे ही आप मैंने बताया था ना कि चाहे खोकली गोली कोश हो चाहे गोला ठोस हो लेकिन वो चालक हो तो ऐसे में क्या होगा आप उसको कहीं भी आवेश देंगे सारा का सारा आवेश निकल के प्रश्ट पर आजाएगा क्यों क्यूंकि अगर आप उसे भीतर किसी बिंदू पर भी आवेश देंगे तो सारे आवेश एक ही टाइप क्यों होंगे दे रहें तो सारा positive charge देंगे य और वह stable हो जाए तो ऐसा ही कुछ यहां पर हो गया देखिए ठीक यह इसकी त्रिज्जा है ठीक और आपने जो आवेश दिया था क्यों वह टोटल चार्ज क्यों यहां पर है ठीक अब देखें मुझे इसकी धारिता निकालनी है तो धारिता निकालने के लिए तो दोस्तों कितना होगा गोली चाला की प्रेश्ट पर विभाव वी इस एकवल टू वर अपॉन फोर पाई अपसालें नॉट इंटू क्यों अपॉन अर होता है हमने टोटल क्यों चार्ज दिया है काप्टल क्यों तो यहां पर हम क्या लीखेंगे क्यों लिख देंगे अपॉन में वह दूरी आवेश की दूरी देखिए दोस्तों इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं इसके लिए हम लोग ऐसा मान सकते हैं कि यह सारा आवेश प्रष्ट पर ना होकर कहां पर केंद्र है कहां पर केंद्र है इसके केंद्र पर इस्तित है और जब सारा आवेश प्रष्ट पर ना ह डूरत हो गोली चालक की धारिता है गोली चालक की दारिता सी इक्वेल टू क्यू अपॉपांड में यहाँ रख दीजे और वी वी मतलब धींस इकषाए पॉर पाई अपसाले नॉट और क्यों अपाउन में ए ठीक है चलिए अब देखिए यह शिप्ट जाएगा उपर कितना बचेगा सी इक्वल टू क्यों इंटु ए और यह हो जाएगा और फॉर पाई भी तो चला जाएगा ना उपर क्यों और यह बन जाएगा पॉर पाई अपसाले наो饉 इंटु ए यह उपर क्यों शिप्ट हो गया ठीक है अब आप्में बचेगा क्यों क्यों कट जाएगा ठीक है ओओ कि तना जाएगा सी इस इक्वल टू फाइनली कितना अरहे दोस्तों यह निकल किया रहा है सी इक्वल टूust तो दोस्तों आप इसको समझें यह फोर पाई अपसाइलन नौट जो है वो तो कॉंस्टेंट है और कॉंस्टेंट है इसको अटाक के लिख सकते हैं तो दोस्तों यह दोनों यह फॉर्मूला काम का है याद रखेंगा नुमेरिकल में काम आएगा अगर गोली चालक की तरज्या जादा होती जाएगी तो उसकी धारिता भी जादा होगी और दोस्तों आपने पढ़ा है प्रत्वी अमारी कैसी है प्रत्वी अमारी गोला का रहे एक गोला ही तो है और प्रत्वी की त्रिज्या कितनी होती है प्रत्वी की त्रिज्या है 6.4 इंटू 10 की पावर 6 मीटर ये काफी large amount है और जब प्रत्वी की त्रिज्या सपोस करी एक ऐसा गोला प्रत्वी को आप ऐसे समझ सकते हैं प्रत्वी क्या है एक ऐसा गोला है जिसकी त्रिज्या 6.4 ग यानिखियुक्ट कि थालरत बहुत जधा आ रहे हैं तो हम कह सकते हैं प्रितवी की धारिता वाला गोलीरे करते हैं यह यह है वह कि इस में बढ़ता हूं प्रलोक की यह निकालना तुम दोस्तों देखें आभ यहां पी क्या यह ये कोई एक छड़ है, हमने कोई भी छड़ मान लिया, ठीक है, इस पे शुरुवात में कितना आवेश था, इस पे शुरुवात में कोई आवेश नहीं था, जब शुरुवात में इस पे कोई आवेश नहीं था, हमने क्या किया, थोड़ा थोड़ा आवेश लाला के, इसके आ किसी चण तब चालक की धाना किसी चण चालक पर आवेश क्यों डेश तथा विभाव वी डेश है तब चालक की धारिता कामान निम्निकित होगा। वही सीधी सी बात है कितना होता है सी बराबर कितना होता है आवेश बटे विभाव आवेश कितना है एक्वेशन नमबर हमाई वन हो गई ठिक अच्छा इतनी बात समझा गई अब देखिए हमको करना क्या है हमको इस पे एक आवेश हमको दूसरा आवेश लाना है हम क्या करें था आवेश जब बढ़ाएंगे तो विभाव भी बड़ेगा दोनों प्रोपोर्शनल होते हैं तभी तो क्यों बराबर सीवी आया था बस वही चीजों नहीं है ठीक है तो थोड़ा सा आवेश और लाके रख देंगे हम यह निकालेंगे कि कितना कारे करना पड़ा है ठीक है जहां पर क्यों वह आवेश होता है जो आवेश हम ला रहे है और वी वह विभाव होता है जो विभाव उस पर था देखे दोस्तों जब हम डीक्यू आवेश को ला रहे है अभी ला रहे ना लाए तो नहीं है तो शुरुवात में पहले जितना आवेश था क्यों डैश था और विभाव वी डैश था तो जब आवेश को ले आएंगे विभाव तो तब चेंज होग और यहां पर विभाव तो वी डैश है रेकिन जिस आवेश को ला रहे है यह वह आवेश होता है हम कौन सा आवेश ला रहे हैं डीक्यू डैश ठीक अब दीखिए समिकार एक का यूज करिए यहां पर प्रॉबलम क्या है दोस्तों यहां पर अभी हमको इंटीग्रेशन पर करना पड़ेगा ठीक है और समा करन करें के सीमाइक कहा तक चलेगा डब्लू इज एक्वल टू इंटिग्रेल जीरो टू क्यूं ठीक है और यह ड़ी ड़ावर कितना हो देगा वी डैश इंटू लिक्यों डैश अब वी डैश की वैल्डी सभी करने एक से रख दीजिए मैं यहां कहा रहा हूं कि आप इसको हमें चेंज करना पड़ेगा यह डी इसके लिए डबल इंटिग्रेशन होता है ठीक है और डबल इंटिग्रेशन आपके कोर्स में है नहीं डबल ट्रिपल मल्टिपल इंटिग्रेशन होते लिकिन वह आपके कोर्स में नहीं है यहां पर सिंगल इंटिग्रेशन है अब हम कुछ जुगार लगाएंगे ठीक है ऐसा कुछ जुगार लगाईए, ऐसा इंतिजाम करिए दोस्तों, कि ये दो variable गाया हो जाए और केवल एक variable बचे, या तो पूरा variable Q में आ जाए, या तो पूरा variable V में आ जाए, ऐसा नहीं चलेगा, कि आदा V में है, आदा Q में है, ये काम नहीं होता, ठीक है, तो चलिए, अब आप समिकरण एक की सहाइता से V' का मान निकाल लिए, V' पर आबर कितना जाएगा, भाई, V' उपर गया, C नीचे आ गया, simple, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, Q' upon में C, ये बास समझ में आई, good, ठीक है, ओके, तो V' is equal to Q' upon C, Q' upon में C, और ये कितना हो जाएगा, ये हो integral of 0 to Q, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, Q' और ये DQ' ठीक है, अच्छा, इसका integration करिये जरा, integration करिये, इसका कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, 1 by C, और यहाँ पे दोस्तों, लोग वही वाला formula लगा रहे हैं, आपने पढ़ा होगा, क integration X की power N DX is equal to, कितना होता है, X की power N plus 1 divided by N plus 1, ठीक है, यहाँ पे हम लोग यही वाला formula apply करेंगे, देखिए, यहाँ पे यही तो हो रहा है न, X की जगा क्या लिखा है, X की जगा लिखा है Q' पावर इसकी दोस्तों 1 है, क्योंकि पावर कुछ नहीं, मतलब पावर क्या है, पा इसकी बात है, ठीक है, और इसका integration करेंगे, तो कितना आजाएगा, सपोस करिए, यहीं पे आप replace कर दीजे, X की जगा पे Q' रख लिजे, यह हो गया, DQ' कितना हो जाएगा, यह कह रहा है, जो X का पहले वो लिखिए, हमारे पास X की जगा है, क्यों है, तो हम यहाँ पे क्य लिख लेंगे, फिर कह रहा है, पावर में N प्लस 1 करिए, जहाँ पावर 1 थी, 1 प्लस 1, 1 में 1 जोड़ेंगे, 2 आजाएगा, पॉन में 1 प्लस 1, यानि कितना आगया, यह पूरा आजाएगा, यह पूरा आगया हमारा Q' का स्कौाइर, ऐस समय लिजे, 1 by 2 अलग हो गया, और 1 by 2, और यह हो जाएगा, 1 by 2 C, ठीक, और यह हो गया आपका, क्यूं, अब लिमिट रखेंगे, एक बार Q की Q' की जगार रखेंगे, अपर लिमिट, क्यूं, तो यह हो जाएगा, और यहाँ पे स्कौाइर भी है, दोस्तों है, इस स्कौाइर भी है, ठीक, ओके, तो 2 और C ब W is equal to Q square upon 2C, एक रिजल्ट निकल के आए, W is equal to Q square upon 2C, लेकिन दोस्तों, यहाँ पे दिखेंगा, इसी फॉर्मुले के कई रूप निकलेंगे, पहला रूप तो यह है, ठीक है, और दोस्तों, जितना कार्य हम कर रहे हैं, यही कार्य क्या होगा, यही कार्य तो वैदुत इस् Q square upon 2C, ठीक है, अब देखें, यहाँ पे Q बराबर कितना रख सकते हम लोग, आपने पढ़ा है न, Q बराबर कितना होता है, C V, तो यहाँ पे जड़ा रखिए, Q बराबर रखिए C V, स्कॉयर करिए, तो Q स्कॉयर बराबर C स्कॉयर वी स्कॉयर हो जाएगा, C square V square हो जाएगा, रखिए जड़ा, C square V square, C से C कट जाएगा, कितना बचेगा, यह बचेगा, 1 by 2 और C into, ठीक है, half C V square, और देखें, यहाँ पे यह formula जो है, वो Q और C के terms में आ रहा है, यह formula, C और V के terms में आ रहा है, अब हम एक और formula निकालेंगे, जो Q और V के terms में आए, तो Q और V के terms के लिए क्या करेंगे, C की value निकाली है, यहाँ से C बराबर कितना हो जाएगा, C बराबर हो जाएगा, Q upon V, यहाँ पे रख दीजे, तो कितना हो जाएगा, यह बन जाएगा, 1 by 2, यहाँ पे रखा, सपोस करिए, C की जगा हमने रखा है, Q upon V, Q upon V रखेंगे, Q उसे Q कटेगा, 1 Q बचेगा, और V पर चला जाएगा, तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, Q into V, इसको में रख कर दे रहा हूँ, ठीक है, तो यह formula निकालके आया, यह आपका final derivation है, ठीक है, यह derivation important है, ठीक है, पूछा जाता है, ओके दोस्तों, तो आज की session में हम लोग रखते हैं, इतना ही, आज की session से जुड़े notes को प्राप्त करने के लिए, नीचे दिये गए description में जाकर, link पर click किजे, धन्यवाद,